हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का N C E R T maths class ninth में। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लोग प्रश्नावली 6.1 को हल कर रहे हैं और उसमें हमने प्रश्न क्रमांक एक को हल कर दिया है, दो और तीन को भी हल कर दिया है और आपने उसे अच्छे से सीखा है। उम्मीद है कि आपने रफ में उसे दोबारा से किया होगा और आपकी प्रैक्टिस अच्छी चल रही होगी। आज हम बात करेंगे प्रश्न क्रमांक चार की और आपको इसे ध्यान से देखना है। एक बार ये पूरा समझ लेने के बाद आप तुरंत ही इसे रफ में करें और देखें कि आप पे कितना बना है। और यदि नहीं बनता है तो आप दोबारा से देख के पुनः करें, यानी कि एक दो बार अभ्यास कर लें तो ये आप पे बनने लगेगा। लेकिन बेसिक रूट क्या है उसको पहले समझना ज़रूरी होता है। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें दिया गया है कि आकृति छः दशमलव एक छः में, तो आकृति जो छः दशमलव एक छः है मैं सबसे पहले तो वही आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये आकृति छः दशमलव एक छः है। इसमें क्या है कि एक लाइन ए ओ बी गई है, यहाँ पे ये सेंटर में ओ है, तो एक लाइन ए ओ बी इस तरीके से चली गई है और यहाँ पे एक सीधी लाइन है यहाँ, यहाँ पे इस तरीके से, और ये यहाँ पे एक लाइन ये है। तो ये चित्र हो गया। अब इसमें ये एक्स कोण बना है, यहाँ पे वाई। तो देखिए ये चित्र थोड़ा सा इस तरीके से है कि देखिए ये सबसे पहले एक लाइन है ए ओ बी, मान लेते हैं कि ये ए ओ और बी एक लाइन गई, फिर इसके ऊपर एक सी लाइन इस तरीके से आई हुई है, यहाँ पे मान चलिए ये है सेंटर, यहाँ पे आई है, और एक लाइन आई हुई यहाँ से ये डी पर। तो यहाँ पे बना है एक्स कोण, यहाँ पे बना है वाई, यहाँ पे बना है जेड और यहाँ पे बना है डब्ल्यू। तो ये चारों कोण मिलकर एक वृत्त बना देते हैं और जब भी ऐसा हो तो वहाँ पे 360 अंश का कोण बनता है, ये याद रखना है आपको, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये आकृति दी गई है, लेकिन हमें कुछ दिया भी गया है। क्या दिया गया है? X प्लस वाई बराबर W प्लस जेड है, यानी कि इन दोनों का जितना मान है उतना W प्लस जेड भी है, दोनों बराबर हैं। तो हमें सिद्ध क्या करना है? सिद्ध करना है कि ए ओ बी एक रेखा है, यानी कि जो ए ओ बी बना ये लाइन है, इसको प्रूव करना है कि ये एक रेखा है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो हमें दिया गया है हम उसको लिख लेते हैं। तो हमें दिया गया था x प्लस वाई बराबर w प्लस जेड, तो हमने लिख लिया x प्लस वाई बराबर w प्लस जेड और इसको बना दिया समीकरण एक। हो सकता है हम इसका इस्तेमाल करें, इसलिए हमने इसे समीकरण एक बना दिया है। अब हमें सिद्ध क्या करना है तो उसको हम लिख लेते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। तो क्या सिद्ध करना है उसको देख लेते हैं कि ए ओ बी एक रेखा है, तो ए ओ बी एक रेखा है इस तरीके से।
ये हमने लिखा कि ये हमें सिद्ध करना है। तो अब कैसे सिद्ध करोगे उसके लिए हम यहाँ पे देखेंगे। तो आप चाहो तो इसको उपपत्ति भी लिख सकते हैं। ये जहाँ से हल करना स्टार्ट करते हैं वहाँ पे हम उपपत्ति का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से लिखना है। अब इसमें आप एक चीज़ देख रहे होंगे जो कि मैंने आपको शुरुआत में बताई है कि इन चारों का योग कितना है, 360, क्योंकि एक वृत्त बना रहे हैं सभी मिलकर। तो x प्लस वाई यानी चारों को जोड़ देते हैं, x plus y plus z plus w, इनको जोड़ दिया तो कितना आया एक सौ तीन सौ साठ, क्योंकि ये मिलकर कितना बना रहे हैं 360 अंश। लेकिन z प्लस डब्लू जो है, z प्लस डब्लू है, इसकी जगह पर क्या लिख सकते हैं, x प्लस वाई, क्योंकि x plus x plus y के बराबर z प्लस डब्लू है, तो z प्लस डब्लू की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, x प्लस वाई दोबारा से, या फिर हम एक्स वाई की जगह पर यानी x प्लस वाई की जगह पर z प्लस डब्लू भी लिख सकते हैं। तो आप चाहे तो जो भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे z प्लस डब्लू की जगह पर क्या लिख सकता हूँ, x प्लस वाई। तो अगले स्टेप में हमने लिखा x प्लस वाई को ज्यों का त्यों, और z प्लस डब्लू है, z प्लस डब्लू की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, x प्लस वाई, क्योंकि हमें ये दे रखा है, x प्लस वाई लिखेंगे तो, तो x प्लस वाई बराबर कितना है, 360। अब आगे बढ़ते हैं, तो एक एक्स ये है और एक एक्स ये है, तो दोनों को जोड़ देते हैं, तो एक एक्स और एक एक्स कितना हो जाएगा, दो एक्स। फिर यहाँ पे एक बाई ये है, एक बाई ये है, तो ये भी दो बाई हो जाएगा, बराबर 360। अब दो यहाँ पे भी है और दो यहाँ पे भी है, तो दो को हम कॉमन निकाल लेंगे, तो क्या बचेगा, एक्स प्लस वाई बराबर कितना होगा, 360। अब ये जो दो है ये गुणा में है, क्योंकि कोष्टक लगा है तो गुणा में ही माना जाएगा, तो गुणा वाली संख्या बटे में पहुंचा देते हैं। तो x प्लस वाई आपको मिलेगा 360 बटे दो, इस तरीके से। आगे बढ़ लेते हैं, तो x प्लस वाई बराबर ये दो से कैंसिल हो जाएंगे, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह है, जीरो, यानी एक सौ अस्सी आएगा। तो x प्लस वाई दोनों का योग कितना है, 180। अब चित्र से हमें पता चलता है कि x और y दोनों का यदि योग 180 है, इसका मतलब कि ये रेखा पर बने होंगे, है ना, तभी तो इन दोनों का योग 180 है। तो लिखेंगे चूंकि x व y दोनों कोण दोनों कोणों का योग योग कितना है, 180 है, इसलिए चित्र से स्पष्ट हो जाता है कि ए ओ बी एक रेखा होगी, ए ओ बी एक रेखा होगी। ठीक है, क्योंकि सीधी रेखा पर ही 180 बनता है, तो यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं। अब आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर अपने फेयर रजिस्टर में से लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ से आपको ये क्वेश्चन है, फिर इसका ये हल शुरू है और दी गई आकृति ये है। तो ये तो बुक में भी बनी हुई है, तो आप इसकी एक बार प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा। और यहाँ पे आप वीडियो को पॉज कर करके नोट कर सकते हैं पूरा का पूरा क्वेश्चन का आंसर। ये देखिए पूरा हल जो है, और इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा, क्योंकि यदि आप मेहनत करेंगे और प्रतिदिन पढ़ाई करेंगे तो आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी और आपका जो बेस है वो मजबूत होगा, आगे की बोर्ड परीक्षाओं के लिए बेस क्लियर होगा। तो अच्छे से एकाग्रचित्त होकर ध्यान लगा के पढ़ाई करना है और एक समय बांध लीजिए कि इतने समय में मुझे ये मैथमेटिक्स पढ़नी है, तो उतने समय आप यही पढ़ें। और इसके साथ साथ अदर सब्जेक्ट की भी अच्छी तैयारी करें और सभी चीज़ों को मेंटेन करके चलें। ठीक है, इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Thank you.